ओके, सो लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था फ्री एक्सपेंशन, और फ्री एक्सपेंशन में कंडीशन क्या निकाली थी, delta U is equal to zero या फिर यू की वैल्यू कांस्टेंट होनी चाहिए, ठीक है। सो अगर हम लोग अब बात करें नेक्स्ट प्रोसेस की, तो वो प्रोसेस होने वाली Cyclic प्रोसेस। और Cyclic प्रोसेस में हम लोग देख लेते हैं इक्वेशन ऑफ स्टेट की बात करते हैं। With the help of first law of thermodynamics क्या बोलता है कि D U Q is equal to D U plus D W. और अगर Cyclic प्रोसेस की बात कर रहा है कि कंप्लीट साइकिल में जो हीट ट्रांसफर हुआ एक साइकिल में कैसे करते हैं देख लेते हैं। अगर कंप्लीट साइकिल की बात करता हूँ तो कंप्लीट साइकिल में आप देख सकते हो कि जो डी यू है हमारा या फिर इंटरनल एनर्जी है वो एक स्टेट फंक्शन है। और अगर Cyclic प्रोसेस की बात कर रहा, Cyclic प्रोसेस में होता क्या था कि जहाँ से स्टार्ट किया वहीं हमारा ख़त्म हो जाए, है ना। साइकिल कुछ इस तरीके से बन सकती है, ऐसे ऐसे ऐसे, ए से स्टार्ट हुआ था, बी गया, सी गया, डी गया, फिर ए आ गया, तो ये Cyclic प्रोसेस है ना। तो कंप्लीट साइकिल के लिए जो हीट ट्रांसफ़र है वो कुछ इस तरीके से डिफाइन था। और अगर मैं यहाँ पे देखूँ जो चेंज इन इंटरनल एनर्जी वो हमारा कितना है, जीरो है। क्यों? क्योंकि हमारा जो यू है वो स्टेट फंक्शन है। तो इस प्रकार डी यू की वैल्यू हो जाएगी हमारी जीरो इन Cyclic प्रोसेस में। तो याद क्या रखना Cyclic प्रोसेस में कि जो चेंज इन हीट या फिर जो हीट ट्रांसफ़र होगा वो पूरा का पूरा वर्क में कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि जो Cyclic प्रोसेस की जब भी बात होगी तो जो टोटल वर्क डन है वो हीट ट्रांसफ़र के बराबर है, या फिर कह सकते हो कि हीट ट्रांसफ़र जितना भी हुआ है वो वर्क डन में यूज होगा। तो ये Cyclic प्रोसेस के लिए स्टेटमेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रोसेस है वो है हमारी Isothermal प्रोसेस। Isothermal प्रोसेस में हम लोग देख लेते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics के यूज करके क्या रिजल्ट निकल के आता है। Isothermal प्रोसेस है, इसका मतलब क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट है। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इसका मतलब क्या है, एनर्जी भी कांस्टेंट है, इंटरनल एनर्जी, ठीक है। So first law of thermodynamics के अकॉर्डिंग जो डी क्यू इक्वल टू होता था वो D U plus D W है, या फिर लार्ज चेंज की बात करूँ तो delta Q equal to delta U plus delta W है। अब आपको पता है कि अगर मैं आइडियल गैस की बात करता हूँ, सिर्फ और सिर्फ आइडियल गैस की बात करता हूँ मैं, तो for ideal gas in isothermal process delta U कितना होता है, जीरो होता है। चेंज इन इंटरनल एनर्जी जीरो होती है फॉर आइडियल गैस के लिए इन Isothermal प्रोसेस के लिए। और अगर delta U equal to zero है तो यहाँ से आप देख सकते हो कि जो लार्ज चेंज इन इंटरनल वो large change in heat transfer is equal to आपका आ जाएगा वर्क डन, ठीक है। तो Isothermal प्रोसेस में क्या है कि जो आपका हीट ट्रांसफ़र हुआ है वो आपका टोटल वर्क डन में जाएगा। Cyclic प्रोसेस में क्या है, एक कंप्लीट साइकिल के लिए या फिर एक पर्टिकुलर साइकिल के लिए जो आपका हीट ट्रांसफ़र हुआ वो आपका वर्क डन में जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे प्रोसेस की बात करें, यहाँ पर Cyclic एक साइकिल की बात करते हैं, यहाँ पे कंप्लीट प्रोसेस में जो हीट ट्रांसफ़र हुआ वो आपका वर्क डन में यूज होगा। तो ये बात हो गई Isothermal प्रोसेस की। अब Isothermal प्रोसेस हम लोगों ने पढ़ लिया, Cyclic प्रोसेस पढ़ लिया, फिर एक्सपेंशन पढ़ लिया, और इसके पहले क्या पढ़ा था हम लोगों ने, एडियाबैटिक। तो इन सब के इक्वेशन ऑफ स्टेट और कंडीशन हम लोगों ने अभी क्या कर ली, सीख ली। तो इन्हीं के बेस पे हमारे कुछ क्वेश्चंस हैं जो पूछे गए हैं एंट्रेंस एग्जाम या फिर बोल सकते हैं नेट गेट टिफर में, उस पर हम लोग क्वेश्चन पे बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में और देखेंगे कि क्वेश्चन कुछ तरीके से पूछे जाते हैं और इन सारी चीज़ों का यूज कैसे करते हैं हम लोग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स में। तो अभी के लिए इतना रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे।